Hello दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे महंगा वायरस कौन सा था? नहीं, मैं कोरोना वायरस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ एक कंप्यूटर वायरस की। और क्या आप जानते हैं कि एंड्रॉयड पहले स्मार्टफोन के लिए बनाया ही नहीं गया था, तो फिर एंड्रॉयड बनाया किसके लिए गया था? और साथ ही दुनिया का सबसे पहला प्रोग्राम किसने लिखा था? अगर आपको इन सवालों के जवाब नहीं पता है तो देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक। और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस चैनल पर आपको ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी, वो भी बार बार और लगातार। तो हेलो गाइस, मेरा नाम विकास कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल morethanfacts में। Let's get started with the today's video title Galaxy of facts. WhatsApp का इस्तेमाल तो हर कोई करता ही है, फिर वो चाहे किसी के साथ टेक्स्ट करने के लिए हो या फिर किसी के साथ वीडियो कॉल पर बात करने के लिए या फिर इवन फाइल शेयर करने के लिए हो। लेकिन क्या आपको पता है कि व्हाट्सएप के फाउंडर का नाम क्या था और ये कहाँ से थे? तो दोस्तों, व्हाट्सएप के फाउंडर का नाम जैन कॉम है, जो कि यूक्रेन की राजधानी कीव से बिलोंग करते हैं। यूक्रेन जो पहले नाइनटीन नाइंटी वन से पहले रसिया का एक भाग हुआ करता था, आज वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री है। और जैन कॉम का जन्म नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में यूक्रेन के कीव सिटी में ही हुआ था। और कीव सिटी यूक्रेन की सबसे पॉपुलर सिटीज में से एक है और यह यूरोप की सातवीं सबसे पॉपुलर सिटी है। दोस्तों, नाइनटीन नाइंटी वन में जब यूक्रेन एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना था, तब इसके एक साल बाद जैन कॉम और उनकी फैमिली कैलिफोर्निया शिफ्ट हो गई थी यू एस ए में। और दोस्तों, क्या आपको पता है कि जैन कॉम ने अपने सपने पूरे करने के लिए अपना कॉलेज भी छोड़ दिया था। इसके बाद उन्होंने अपने एक फ्रेंड के साथ एक ऐप बनाया जिसे आज हम व्हाट्सएप के नाम से जानते हैं। और दोस्तों, इस ऐप के लिए गूगल ने जैन कॉम को टेन बिलियन डॉलर का ऑफर दिया था। बाद में फेसबुक ने इसे नाइनटीन बिलियन डॉलर में खरीद लिया। फेसबुक ने व्हाट्सएप को दो हज़ार चौदह में उन्नीस फरवरी को खरीदा था। फेसबुक ने व्हाट्सएप को नाइनटीन बिलियन डॉलर में खरीदा था, जो कि इंडियन रुपीज में एक लाख चौदह हजार करोड़ के बराबर होते हैं। दोस्तों, अगला fact भी व्हाट्सएप से ही जुड़ा है। आज पूरी दुनिया व्हाट्सएप को फ्री में यूज करती है, लेकिन क्या आपको पता है अठारह जनवरी दो हज़ार सोलह से पहले व्हाट्सएप फ्री नहीं था। उससे पहले WhatsApp one dollar per user annual fees charge करता था। पर दोस्तों, जनवरी अठारह दो हज़ार सोलह के बाद व्हाट्सएप सबके लिए फ्री हो गया। इसका कारण था गूगल प्ले स्टोर का आना, क्योंकि गूगल प्ले स्टोर पर एप्पल की तरह इतने रूल्स नहीं हैं, तो वहाँ कोई भी अपना ऐप बनाकर डाल सकता है। और इसी के कारण व्हाट्सएप जैसे कई तरह के ऐप्स गूगल पर आने लगे थे। तो इसीलिए व्हाट्सएप ने कंपटीशन में बने रहने के लिए अपनी एनुअल सब्सक्रिप्शन फी लेना बंद कर दिया। बट दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं है कि व्हाट्सएप आज भी बिल्कुल ही फ्री है। व्हाट्सएप आज भी चार्ज करता है, लेकिन सिर्फ बिजनेस ए पी आई से। व्हाट्सएप व्हाट्सएप बिजनेस ए पी आई से चार्ज करता है और ये भी सिर्फ बिजनेस से लेट रिप्लाई के लिए चार्ज करता है। अगर आपका व्हाट्सएप बिजनेस पर कोई बिजनेस अकाउंट है और आपने अपने कस्टमर को चौबीस घंटे के अंदर जवाब नहीं दिया है तो व्हाट्सएप आपसे चार्ज करेगा। यह चार्ज कुछ पैसों से लेकर कुछ रुपयों तक भी हो सकता है और यह चार्ज पर नोटिफिकेशन होता है।
Hello दोस्तों, I love you. मैं आपसे नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको fact बता रहा हूँ। दोस्तों, क्या आप जानते हो कि पास्ट में I love you एक वायरस था? यह वायरस फिफ्थ मई टू थाउजेंड में पहली बार देखा गया था। इसे लव बग भी कहते हैं। यह वायरस आपकी ईमेल्स के थ्रू आता था। इसमें एक ईमेल आता था आपको कि I love you with one attachment, love letter for you. और जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते थे आपका कंप्यूटर क्रैश हो जाता था। और दोस्तों, सबसे शॉकिंग बात तो यह है कि इस वायरस ने सिर्फ टेन डेज में ही टेन मिलियन कंप्यूटर्स को अफेक्ट कर दिया था। इसने ज़्यादातर विंडोज़ कंप्यूटर को ही अफेक्ट किया था। इसने लगभग उस टाइम पर वर्ल्ड के टेन परसेंट कंप्यूटर्स को अफेक्ट कर दिया था और इस वायरस के कारण five point five to eight point seven billion dollars का नुकसान हुआ था। और दोस्त, इस नुकसान की भरपाई के लिए एस्टिमेटेड कॉस्ट लगभग ten to fifteen billion dollars थी। तो दोस्तों, आपने यह तो जान ही लिया कि प्यार भी एक वायरस ही है। पर दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तबाही मचाने वाला कंप्यूटर वायरस कौन सा था? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वो वायरस था माई डूम वायरस, जो कि जनवरी छब्बीस दो हज़ार चार में पहली बार देखा गया था। And it was the fastest spreading virus ever. दोस्तों, ये दुनिया का सबसे तेज फैलने वाला कंप्यूटर वायरस था। इसने सिर्फ दस दिनों में लगभग विंडोज़ के पचास मिलियन कंप्यूटर्स को अफेक्ट कर दिया था। और सबसे शॉकिंग बात, इस वायरस के कारण अड़तीस बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ था। और दोस्तों, इस वायरस का डर तो इतना था कि माइक्रोसॉफ्ट ने इस वायरस को क्रैक करने के लिए two lakh fifty thousand dollars का रिवॉर्ड भी अनाउंस कर दिया था। Two lakh fifty thousand dollars का reward means approximately one crore seventy five lakh rupees. और दोस्तों, इस वायरस ने अड़तीस बिलियन डॉलर्स का नुकसान तो क्या ही था, लेकिन इससे हुए नुकसान को एडजस्ट करने के लिए बावन बिलियन डॉलर्स की कॉस्ट भी आई थी। मीन्स नुकसान तो एक तरफ, उसकी भरपाई के लिए भी दुगना पैसा देना पड़ा। दोस्तों, इस टाइम पर सब कुछ ऑनलाइन है, फिर चाहे वो पढ़ना हो या पढ़ाना, कुछ खरीदना हो या बेचना, और तो और यहाँ तक कि गेम्स भी ऑनलाइन ही हो गए हैं। लेकिन सोचिए, इस टाइम पर आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाता है तो आप क्या करेंगे? दरअसल दोस्तों, आजकल तो ऑनलाइन फ्रॉड्स के नंबर भी तेज़ी से बढ़ने लगे हैं, क्योंकि अब सब कुछ ऑनलाइन है तो ऑनलाइन फ्रॉड्स भी तेज़ी से बढ़ेंगे ही। दोस्तों, अगर आपके साथ कोई ऑनलाइन फ्रॉड हो जाए तो आप क्या करेंगे? चिंता मत कीजिए दोस्तों, मैं बताता हूँ। वैसे इससे पक्का सॉल्यूशन तो नहीं, पर आपको हेल्प ज़रूर मिल जाएगी। दोस्तों, ऑनलाइन फ्रॉड के टाइम पर आप गवर्नमेंट की official website W W dot cyber crime dot government dot in पर लॉगिन कर सकते हैं और वहां पर अपनी शिकायत रजिस्टर कर सकते हैं। या फिर आप दोस्तों one five five two six zero पर भी कॉल कर सकते हैं। यह national cyber crime security number है। दोस्तों, इससे पक्के सॉल्यूशन का तो पता नहीं, लेकिन आपको हेल्प ज़रूर मिल जाएगी।
दोस्तों अब मैं कुछ ऐसा बताने जा रहा हूँ जो आपके पक्का काम आने ही वाला है। दोस्तों अगर आपका फ़ोन कहीं चोरी हो जाता है तो उसके मिलने की कोई गारंटी नहीं, वो अब मिले या ना मिले। लेकिन अगर दोस्तों आप ये कर लेंगे तो क्या पता आपका फ़ोन कभी चोरी ही ना हो। दोस्तों आप अपनी जीमेल आईडी से फाइंड my device पर लॉगिन कर सकते हैं। ये गूगल पर एक बहुत ही ट्रस्टेड वेबसाइट है जिससे आप अपने जीमेल जो कि आपके मोबाइल फ़ोन में लॉगिन है उससे रजिस्टर कर सकते हैं और आप यहां से अपने फ़ोन की लास्ट लोकेशन भी पता कर सकते हैं। और अगर आपका फ़ोन अभी ऑन है तो दोस्तों यह आपके फ़ोन की करंट लोकेशन भी बता देगा। और दोस्तों अगर आपका फ़ोन चोरी हो गया है तो आप अपने फ़ोन फ़ोन को लॉक भी कर सकते हैं और उसकी स्क्रीन पर एक मैसेज शो भी करा सकते हैं कि I lost my phone and please call this number like this. और दोस्तों अगर आपको अपना फ़ोन मिल ही नहीं रहा है और आपकी अगर उसमें कोई एसेंशियल इन्फॉर्मेशन है और आप नहीं चाहते कि वह कोई और देखे, तो दोस्तों आप अपने फ़ोन की स्टोरेज को भी डिलीट कर सकते हैं जिससे कि कोई भी उस फ़ोन में क्या था वो नहीं देख पाएगा। और दोस्तों अगर आपका फ़ोन आपके पास ही है और आप उसे भूल गए हैं कहीं रखकर, तो दोस्तों आप उस पर एक रिंगटोन भी रिंग करा सकते हैं जिससे कि आपके फ़ोन में एक रिंगटोन बजेगी और आप अपने फ़ोन को आसानी से ढूंढ लेंगे। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे पहली वेबसाइट कौन सी थी? चलिए मैं बताता हूँ। वो थी टिम बर्नर्स ली द्वारा बनाई गई W W W world wide web नामक वेबसाइट, जो कि अगस्त नाइनटीन नाइन्टी वन में बनाई गई थी और यह आज भी ओपन है। इसे आप आज भी जाकर विजिट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यह टाइम के साथ साथ बहुत ही मॉडिफाई हो गई है और आपको लग सकता है कि यह दुनिया की सबसे पहली वेबसाइट नहीं है, पर असल में यही दुनिया की सबसे पहली वेबसाइट है, थी और रहेगी। अगर आप विजिट करना चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों वैसे तो एप्पल कंपनी अपने आप में ही बहुत खास है और आज मैं आपको इन्हीं खास चीज़ों में से एक चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि एप्पल के लैपटॉप्स के पीछे जो मैक शब्द जुड़ा होता है उस मैक शब्द की फुल फॉर्म क्या है? अगर नहीं तो मैं बता देता हूँ। इस शब्द की फुल फॉर्म है मैकिनटोश। दरअसल दोस्तों जब एप्पल फर्स्ट कंप्यूटर लॉन्च हुआ था तो स्टीव जॉब्स उसका एक इनोवेटिव नाम चाहते थे, तो बाद में स्टीव जॉब्स ने उसके लिए मैकिनटोश शब्द चुना और बाद में इसे बदलकर मैक कर दिया गया, इसको और स्टाइलिश और अच्छा सुनाने के लिए और दिखाने के लिए। और दोस्तों अब तक लॉन्च किए गए सभी एप्पल कंप्यूटर्स की फैमिली का नाम ही मैकिनटोश है। दोस्तों दो हज़ार नौ में एक इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसमें इंटरनेट की डेटा ट्रांसफरिंग स्पीड की तुलना पिजन यानी कबूतर की डेटा ट्रांसफरिंग स्पीड से की गई थी। मीन्स इसमें इंटरनेट और एक कबूतर की ट्रांसफरिंग स्पीड की तुलना हुई थी, इसमें उन दोनों के बीच एक रेस हुई थी।
वैसे कबूतर ही क्यों? दोस्तों, इसका सिंपल सा आंसर यह है कि एंशिएंट टाइम में लोग अपने मैसेजेस भेजने के लिए कबूतरों का ही इस्तेमाल करते थे, तो इसीलिए कबूतर को चुना गया। ये रेस साउथ अफ्रीका में हुई थी और इसमें कबूतर की race A D S L technology के साथ हुई थी। ए डी एस का फुल मीनिंग है एसिमेट्रिक डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, जो कि डेटा ट्रांसफरिंग की एक टेक्नोलॉजी है। और दोस्तों, क्या आप सोच सकते हैं कि इसमें जीत किसकी हुई थी? और अगर आपने कबूतर कहा है तो यह आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है और आपको इसके लिए मिलता है चवन्नी भी नहीं। बस आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके बदले में। दोस्तों, यह रेस साठ माइल्स की दूरी के लिए हुई थी, जिसमें कबूतर ने सिर्फ सिक्स मिनट फिफ्टी सेवन सेकंड्स में पहुंचकर A D S L technology की बुरी ही तरह से धज्जियां उड़ा दी, क्योंकि उस time A D S L technology में सिर्फ टेन परसेंट डेटा ही ट्रांसफर हो पाया था और ये डेटा भी ज़्यादा नहीं था, यह डेटा सिर्फ चार जी बी था। दोस्तों, इसमें चार जी बी की चिप को कबूतर के ऊपर लगा दिया गया था, जिससे कबूतर उस चिप को लेकर आसानी से हवा में उड़ सके। ये फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एम I T यानी Massachusetts Institute of Technology U S A के साइंटिस्ट ने एक ऐसा कंप्यूटर बना लिया है जो कि बता सकता है कि आपकी स्माइल फेक है या रियल। यस दोस्तों, it is true. वह यह सब आपके ब्लड प्रेशर, आपकी स्वेटिंग और दिल की धड़कन यानी हार्ट बीट और आपके टेम्परेचर को मेजर करके बताता है कि आपकी स्माइल फेक है और रियल। वैसे ये सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बहुत और भी कैलकुलेशंस करता है जो कि बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं।
दोस्तों, आजकल हम ना जाने कितने ही तरह के वेबसाइट्स और ऐप का इस्तेमाल करते हैं और ये सब आपको पता ही होगा कि ये सब प्रोग्रामिंग के द्वारा ही बनाए जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया की सबसे पहली प्रोग्रामर कौन थी? चलिए मैं बताता हूँ। दुनिया की सबसे पहली प्रोग्रामर एडा लोवलेस थी। ये इंग्लैंड में रहने वाली एक मैथमेटिशियन थी जो कि टेन दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को लंदन में यूनाइटेड किंगडम में पैदा हुई थी। ये एक मैथमेटिशियन और राइटर थी। इनका पूरा नाम Augusta Ada King Newell Countess of Lovelace था। और दोस्तों, इनकी डेथ सत्ताईस नवंबर अठारह सौ बावन को मैरी लेबोन लंदन में हुई थी।